हेलो फ्रेंग्स मैं हूँ आपके साथ तन्वी सूर कभी फिल्म के स्क्रीनिंग में साथ जाना तो कभी सोन अमानत के रिसेप्शन में एक दूसे का हाथ थानना भई रनवीर और आलया के बीच क्या चल रहा है हर को यही जानना चाहता है आई दिन दोनों के अफेर्स की खबरे सामने आती रहती है बताय जा रहा है कि धर्मा प्रोडक्शन की इभ्धा मास्र के पहले शेड्यूल के दुरान दोनों के बीच नजदीक्यां बढ़ी और दोनों एक दूसे को दिल दे बैठे हाली में रनबीर कपूर और आलया भट साथ में सूनम कपूर के रिसेप्शन कर गए थे जहां की एक तस्वीर को आलया ने अपनी इंस्टा स्टोरी पर डाल कर येस लिखा था जिसके बाद हर किसी के दिमाग में एक ही सवाल है क्या आलया ने रनबीर को अपना लाइफ पार्टनर मान लिया है वहीं आज हमारे हाथ एक ऐसी खबर लगी है जिसे सुनने के बाद आपको यकीन हो जाएगा कि ये जोड़ी कुछ तो खिछड़ी पका रही है जी हाँ दरसल मदर्स डे के मौके पर आलया ने अपनी मम्मी सोनी रासदान के साथ अपनी टिक्चर शेयर की थी कैप्शन में लिखा हुआ था हेलो ब्यूरिफुल मौक ये आपका दिन है आज और हमेशा इसके बाद रंबीर कपूर की मा नीतु कपूर ने आलया के पोस्ट पर और का कमेंट किया जिसे देखने के बाद हमें तो यकीन हो गया कि मम्मी नीतु को उनके बेटी की 24 पसंद है लगता है अब सोनम के बाद आलया की भी डोली जल सजने वाली है आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं